Dear Modern Stars, today I will teach you chapter 7. Chapter name is Advanced Features. HTML के एडवांस फीचर्स के बारे में हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे। HTML means Hypertext Markup Language. Okay, HTML की फुल फॉर्म है Hypertext Markup Language. Okay, HTML is a type of language. Firstly, I will teach you, I will tell you what is HTML. HTML है क्या? Okay, uh, so listen. HTML is a language. HTML क्या है? टाइप ऑफ लैंग्वेज, एक लैंग्वेज है in which the web pages are written, जिसके थ्रू क्या होते हैं, जिसके थ्रू यूजर्स जो है वो वेब पेजेस को क्रिएट करते हैं या फिर वेब पेजेस को राइट करते हैं, वेब पेजेस को टाइप करते हैं, वेब पेजेस को क्रिएट करते हैं, ओके, बनाते हैं उसको। Next, it is the hidden code. और इन वेब पेजेस का क्या होता है, जो भी मैटर आप टाइप करते हैं, जो यूजफुल मैटर है वो शो करता है। इसकी जो कोड होती है, आप HTML लैंग्वेज कैसे टाइप की जाती है, HTML लैंग्वेज की कोडिंग की जाती है। ओके, आपको पेजेस में जैसे आप देखते होंगे ना, इंटरनेट पर देखते हैं बहुत सारे पेजेस ओपन होकर आते हैं, आप उनको क्लिक करते हैं तो वो लिंक अप होते हैं। ठीक है, फर्स्ट पेज शो कर रहा है, सेकंड पेज शो कर रहा है, हम गूगल पर जाते हैं, पेज को ओपन करते हैं, तो ये सारे जो पेजेस हैं वो सब क्या हैं, वो सारे वेब पेजेस हैं। ठीक है, उसको हम वेब ब्राउज़र के थ्रू जो है उनको, अ, स-, अ, पेजेस को ओपन करते हैं, उनको रीड करते हैं। तो ये पेजेस, अ, जो है वो HTML लैंग्वेज के थ्रू ही बनाए गए हैं, जिनको कि सर्वर से ऐड किया गया है। ओके, तो इनकी जो कोडिंग होती है, वेब पेजेस बनते कैसे हैं, तो उनकी हमें कोडिंग करनी पड़ती है एडिटर में। ओके, एडिटर में हम उसकी कोडिंग करते हैं, तो इनकी जो कोडिंग होती है वो जब आप, अ, वेब पेज पर देखते हैं, ब्राउज़र पर देखते हैं, तो इसकी जो कोडिंग होती है वो हाइड हो जाती है और मेन मैटर आपको शो होता है। ठीक है, that help us to communicate, यानी कि जो कि क्या करता है, कम्युनिकेट, अ, को, अ, एस्टेब्लिश करने में या, अ, कम्युनिकेट, अ, क्रिएट करने में ये हेल्प करता है with others on the world wide web. Okay, world wide web यानी कि सर्वर से जो है ये ऐड करता है। नेक्स्ट HTML, अभी मैंने जस्ट आपको बताया कि HTML है क्या, टाइप ऑफ लैंग्वेज है। ओके, तो HTML is the most widely used language. HTML को बहुत यूज किया क्योंकि आपने देखा ना करेंट टाइम में क्या हो रहा है, प्रेजेंट टाइम में लोग इंटरनेट बहुत यूज करते हैं। जैसे आप लोग आजकल ऑनलाइन, अ, स्टडी कर रहे हैं, इसमें भी, अ, जो है इंटरनेट की बहुत ही मेन मेन रोल प्ले कर रहा है। Okay, it is a language in which the web pages are written, यानी कि इस लैंग्वेज के थ्रू क्या होता है, वेब पेजेस को क्रिएट किया जाता है, वेब पेजेस को राइट किया जाता है। It is code that help us to communicate with others on the world wide web, यानी कि वर्ल्ड वाइड वेब यानी कि पूरे वर्ल्ड में, एंड ये टाइप ऑफ नेटवर्क, ओके, कि इस किस तरह की नेटवर्किंग आप यूज़ कर रहे हैं, तो टाइप ऑफ नेटवर्क यानी वर्ल्ड वाइड वेब के रूप में, यानी कि बहुत ही विस्तार रूप में हम एक दूसरे से जुड़ जुड़ते हैं, इन पेजेस के थ्रू कम्युनिकेट करते हैं। It is evolved from simple language with a small number of tags to complex system of markup which enables us to create a web page with animated images and sound. Okay, इसमें हमें क्या करना होता है, हम इसमें कोडिंग करते हैं, ठीक है, जिसमें आप स्मॉल नंबर आप टैग्स यूज़ करते हैं, और जो टैग्स होते हैं ये भी आपके टू टाइप्स के होते हैं, एक कंटेनर टैग्स होता है और एक एम्प्टी टैग्स होता है। इसके बारे में आप आगे पढ़ेंगे। ओके, आप इसमें क्या-क्या टेक्स्ट को राइट कर सकते हैं। नेक्स्ट आप आ, किसी भी चीज पिक्चर को या किसी भी टेक्स्ट को एनिमेट कर सकते हैं। ओके, नेक्स्ट आप साउंड भी डाल सकते हैं, कोई भी पिक्चर को भी आप जो है इसमें ऐड कर सकते हैं। Okay, next HTML is not programming language. Next thing है कि HTML जैसे आपकी जावा है, सी है, सी प्लस प्लस है, ओके, ये क्या है, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज है, ठीक है। तो HTML को कहा गया कि प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, ये कैसी है, ये मार्कअप लैंग्वेज है। ओके, प्रोग्रामिंग लैंग्वेज नहीं है, मार्कअप लैंग्वेज है। And full form of HTML, HTML stands for hypertext markup language. Just I have told you full form of HTML, hypertext markup language. ये HTML की फुल फॉर्म है, which allows user to create a web page. Okay, जो कि हमें वेब पेज क्रिएट करना जो है कि अलाउ करता है। In HTML we can easily add link the web page that connects one page to another page. यानी कि इन HTML के थ्रू या वेब पेजेस के थ्रू हम क्या कर सकते हैं, वेब पेजेस को आपस में लिंक अप कर सकते हैं, कनेक्ट कर सकते हैं। ओके, इट कंटेन्स वो द टेक्स्ट एंड ग्राफिक, दोनों तरह के, वो टेक्स्ट भी हो सकता है और वो ग्राफिक्स भी हो सकता है। Next thing, it is not a case sensitive language. और ये जो है एक ऐसी लैंग्वेज है जिसका केस सेंसिटिव नहीं है, जैसे जावा के लिए कहा जाता है केस सेंसिटिव है, ठीक है, कुछ स्टेप है जहाँ पे यूज़ करना है वहीं पर उसको यूज़ करना है, ऐसे ही आप अदर लैंग्वेजेस भी देखेंगे। But HTML language जो है वो उसका केस सेंसिटिव, ये केस सेंसिटिव लैंग्वेज नहीं है। नेक्स्ट देखिए, मेमोराइज में कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट्स दिया गया है। Timothy John Tim Berners Lee known as the inventor of world wide web. Okay, इनको इन्वेंटर माना गया है, इन्होंने आविष्कार किया है, इन्वेंट किया है किसको? डब्ल्यू डब्ल्यू डब्ल्यू, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। आप जब किस, किसी भी आ, कोई भी सर्वर नेम जब आप वर्ल्ड वाइड वेब यूज़ करेंगे तभी आप वहाँ पर ब्राउज़र को ओपन कर सकते हैं, वेब पेजेस को ओपन कर सकते हैं। तो ये डब्ल्यू डब्ल्यू जो है ना, डब्ल्यू बहुत इंपॉर्टेंट है। He also developed H T M L, इन्होंने ही HTML को भी डेवलप किया है, जो कि कब किया है? 1990 में। ओके, 1990 में इन्होंने HTML को डेवलप किया और इन्होंने ही वर्ल्ड वाइड वेब को भी डेवलप किया था। ओके, उसका इन्वेंशन किया था। नेक्स्ट देखिए, हाइपर टेक्स्ट है क्या? ओके, जो आप एच टी यूज करते हैं ना, एच टी, तो H T, H means hyper, okay, text यानी कि hyper, T for text, M for markup and L for language. Okay, तो हाइपर टेक्स्ट है क्या? It is simply a piece of text. Hyper text जो है वो that works as a link, जो कि एक लिंक के रूप में काम करता है, एक टेक्स्ट का एक पीस है hyper text. Okay, markup language क्या है? It is a way of writing, ये एक लिखने का तरीका है। Layout information within documents. Okay, documents के साथ जो है इंफॉर्मेशन को एक लिखने का तरीका है। तो डॉक्यूमेंट से मिलकर के आप इस HTML के थ्रू बनाते क्या हैं? डॉक्यूमेंट्स तो क्रिएट करते हैं, यानी कि वो डॉक्यूमेंट्स वेब पेजेस होते हैं, वेब के डॉक्यूमेंट होते हैं, उनको ब्राउजर में ओपन करते बट, बट होते तो डॉक्यूमेंट ही हैं, और उनको क्या करते हैं, पेज को अनदर पेज से लिंक अप करते हैं, अनदर पेज को वन पेज से, इस तरह से मल्टीपल पेजेस को एक दूसरे में कर सकते हैं related to information. Okay, basically HTML document is a plain text file that contains text, nothing else. While creating HTML document, three basic tools, यानी कि हमें HTML language को, HTML जो वेब पेजेस है उनको क्रिएट करने के लिए कौन-कौन सी वो टूल्स हैं जिनकी रिक्वायरमेंट होती है। तो first text editor like Notepad, Notepad में हम इसकी कोडिंग करेंगे। नेक्स्ट है आपका वेब ब्राउजर। वेब ब्राउजर में जब आप एडिटर में कोडिंग करेंगे, उसके बाद आप उसके HTML के एक्सटेंशन के साथ फ़ाइल को सेव करेंगे। और HTML का जो x dot H T M L के नाम से HTML के नाम से जो है आप उसको सेव कर देंगे। वेब ब्राउज़र में ओपन करेंगे, लाइव इंटरनेट एक्सप्लोरर हो गया है, ठीक है, इस तरह के जो भी वेब ब्राउज़र होते हैं जिनमें हम जो है वेब पेजेस को ओपन, कोई भी साइट ओपन करते हैं, ओके। वेब सर्वर, ठीक है, वेब सर्वर सबसे नीड होती है, वेब सर्वर की नीड होती है, टेक्स्ट एडिटर की नीड होती है, वेब ब्राउज़र, ये थ्री टूल्स हैं जो कि इंपॉर्टेंट है HTML की कोडिंग के लिए या वेब पेजेस को क्रिएट करने के लिए और उसको एक्टिव पेजेस बनाने के लिए। नेक्स्ट है आपका HTML tags, यानी कि वो कौन-कौन सी चीज़ें हैं जिनके थ्रू हम कोडिंग करते हैं। सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है tags, okay. HTML tag सबसे फर्स्ट जो एक टैग ओपन होता है वो होता है HTML tags. इसके थ्रू हम क्या करते हैं, HTML को कॉल करते हैं, यानी कि स्टार्ट करते हैं। Tag is a piece of code which acts as a label that web browser interprets. Okay, it tell us the browser how to display the text और graphics in the document. यानी कि ये जो है वेब ब्राउजर को बताते हैं कि उनको क्या ओपन करना है, ठीक है। Next,
Yes ma'am.
okay, tags are always enclosed within a pair of angular brackets. Angular brackets कौन से होते हैं? Watch, this, this, okay, these are angular brackets, यानी कि टैग्स को ओपन करने के लिए हम जो है ये जो इस तरह से बना हुआ है इसी को टैग कहते हैं, ठीक है। और इसी के जो है मिड में हम बीच में जो है एक जिस जिससे रिलेटेड भी वर्क करना है उसको हम टाइप करते हैं, ठीक है। तो जैसे एग्जांपल में है बॉडी क्रिएट करेंगे, टाइटल है, हेड है, बॉडी है, ये सारे जो है वर्ड है जो कि एंगुलर ब्रैकेट्स में ये टैग्स हैं जो कि HTML language में इसको यूज किया जाता है। Just I have told you about tags, okay. Tags are two types. Tags जो है वो टू टाइप्स के होते हैं, container tags and empty tags, okay. अब आपको पढ़ना है कि कंटेनर टैग्स कौन से होते हैं और एम्प्टी टैग्स कौन से होते हैं। Container tag lies between the beginning tag, okay. Container tag कौन से, वो टैग जो कि बिगिनिंग टैग होते हैं, and the ending tag, okay. Beginning tag and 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 ending tag are identical and written in angular brackets and a slash is placed before the command of the ending tag to tell the browser that the command has been completed. जैसे कि एग्जाम्पल में दिया गया है, टैग में टाइटल दिया गया है, जैसे टैग ओपन हुआ यहाँ पर टाइटल लिखा गया, ओके, टैग को क्लोज कर दिया। ओके, तो ये आपका हो गया ओपनिंग टैग। ओके, फिर इसके बाद हमें जो भी टाइटल देना है, जो हमें, जो भी हमें अपने वेब पेजेस को जो भी टाइटल देना है, वेब पेजेस को टाइटल देने के लिए हम टाइटल को यूज़ करते हैं। तो वेब पेजेस को, वेब पेज को जो भी टाइटल देना है वो टाइटल देने के बाद हमें इसको क्लोज भी करना होता है। जैसे आप लोग मैथ्स you maths में कोई भी क्वेश्चन सॉल्व करते हैं ना, फॉर्मूला यूज़ करते हैं, तो आप देखते हैं कि मल्टीपल ब्रैकेट यूज़ करते हैं। तो सबसे आप किसी भी ब्रैकेट को ओपन करते हैं तो उसको आपको क्लोज भी करना होता है। ऐसे ही आपको आप HTML लैंग्वेज में भी होता है कि आपने टैग को ओपन किया है तो आप उसको क्लोज भी करेंगे। ओके, तो आप उसको क्लोज कैसे करेंगे, वॉच देखिए इस तरह से अपने टाइटल को ओपन किया। ओके, और इसके बाद इसको क्लोज करने के लिए आप स्लैश यूज करेंगे। ओके, यानी कि टैग ओपन करेंगे, टैग एक देंगे, यानी कि आप जो एंगुलर ब्रैकेट देंगे उसके बाद स्लैश यूज करेंगे और यहाँ पर लिख देंगे टाइटल, यानी कि ये जो आपने टैग दिया है इसको आपने यहाँ पर क्लोज कर दिया। ओके, जैसे आप एम एस डॉस में यूज़ करते हैं तो उसमें कमांड कहते हैं, कमांड दी है, ठीक है। ऐसे ही आप HTML में यूज़ करेंगे तो मोस्टली आप टैग्स को यूज़ करते हैं, ठीक है। ऐसे ही अगर आप जाते हैं कि तो सिंटैक्स, जैसे आप कोई प्रोग्रामिंग करते हैं तो इसमें सिंटैक्स देना होता है, ठीक है। Okay, next empty tag. Okay, empty tag कौन सा होता है? एम्प्टी टैग वो होते हैं जो स्मॉल होते हैं। Empty tags consist of only a single tag rather than pair of tags. Example जैसे एच आर, ठीक है, आपने एच आर लिखा तो ये कैसा है, ये एम्प्टी टैग है। जैसे बी आर हो गया, बी आर मतलब इन ब्रेक करने के लिए यूज करते हैं, ठीक है। अब इसके बाद हमें देखना है, जानना है कि HTML document structure, हम HTML को क्रिएट करने के लिए, it means मैं वेब पेजेस को क्रिएट करने के लिए जो HTML की कोडिंग करते हैं वो किस स्टेप में होती है, उसका स्ट्रक्चर क्या है, किस तरह से होती है। HTML document contains certain structuring tags, okay, that make the basic skeleton of the document they are given below. देखिए बहुत सारे टैग्स जो है वो नीचे दिए गए हैं, बहुत इंपॉर्टेंट है और हमें आपको बताना है कि किसकी आ, मतलब आ, किसको किस लिए यूज़ करते हैं, HTML tag को क्यों यूज़ करेंगे, हेड टैग को क्यों यूज़ करेंगे। तो first is HTML tag, ये किस लिए यूज़ होता है? It encloses all HTML contents, यानी कि जितने भी HTML contents हैं उनको जो है वेब पेजेस से जोड़ने के लिए, यानी कि वेब पेज को क्रिएट करने के लिए हम HTML contents को यूज़ करते हैं। नेक्स्ट है आपका head tag. It is use to give heading to the web page, यानी कि वेब पेज को अगर हमें हेडिंग देना है, ठीक है, then you will use head tag. Next है आपका टाइटल। टाइटल में आप क्या करेंगे, आपको डॉक्यूमेंट, यानी कि जो आप डॉक्यूमेंट क्रिएट कर रहे हैं, ओके, उसको अगर आप कोई भी हेडिंग देना चाहते हैं, then you will use title. It is use to give the title of HTML document, यानी कि डॉक्यूमेंट को टाइटल देना है, then you will use title. Web page को हेडिंग देना है, then you will use head. Okay, next ये आपका टाइटल क्लोजिंग टैग है। हमने आपको बताया ना कि जो सबसे लास्ट में टैग आप ओपन करेंगे उसको सबसे पहले क्लोज करेंगे। तो आपने क्या किया है, यहाँ पर टाइटल को सबसे लास्ट में ओपन किया है तो सबसे पहले क्लोज कर दिया है, फिर आपने हेडिंग को क्लोज किया है। ओके, इसके बाद आप क्या करेंगे, अब आप प्रोग्रामिंग हमको स्टार्ट करना है बॉडी में कोई। अब बॉडी का क्या होता है, जो भी हमें वेब पेज में जो भी कंटेंट देना है, जो भी हमें मैटर देना है, जिससे रिलेटेड भी हमें वेब पेज क्रिएट करना है, डॉक्यूमेंट्स क्रिएट करना है, वो सारा वर्क जो आपका एडिटिंग होगी, फॉर्मेटिंग होगी, जो भी आपकी टेक्सटिंग होगी, आप जो टेक्स्ट एंटर करेंगे वो सारा कुछ आप बॉडी के अंदर करेंगे। ओके, तो ये आपका बॉडी टैग है। It contains the text. देखिए बॉडी टैग के इसमें क्या है, text. It contains the text which is displayed on the web page, यानी कि जो भी आप वेब पेज पर देखना चाहते हैं, सपोज that आपको अपनी प्रोफाइल बनानी है, ओके, आपको अपनी प्रोफाइल बनानी है, तो वो आपके क्या फॉर्मेट होना चाहिए, कितना साइज होना चाहिए, कौन सा फॉन्ट स्टाइल यूज़ करेंगे, कौन सा फॉन्ट फेस यूज़ करेंगे, कौन सा कलर यूज़ करेंगे, आपको बैकग्राउंड तो नहीं डालना है पेज में। तो ये सारा फॉर्मेटिंग, एडिटिंग जो भी होती है, ये सारा कुछ बॉडी के अंदर होता है। इसके बाद जब आप बॉडी में वर्क कर लेंगे, उसके बाद बॉडी को क्लोज कर देंगे और जो HTML आपने ओपन किया है, ओके, यानी कि सारे कंटेंट्स को इनक्लोज करने के लिए, तो ये सबसे लास्ट में जाके क्लोज होगा। तो ये है आपका स्ट्रक्चर। सबसे पहले आप HTML tag use करेंगे, नेक्स्ट आप हेडिंग यूज़ करेंगे वेब पेज को हेडिंग देने के लिए हेड यूज़ करेंगे, नेक्स्ट आप टाइटल यूज़ करेंगे HTML document को टाइटल देने के लिए। इसके बाद टाइटल को क्लोज कर देंगे, हेडिंग को क्लोज कर देंगे। उसके बाद आप बॉडी टैग को ओपन करेंगे टेक्स्ट को टाइप करने के लिए, एडिटिंग करने के लिए, फॉर्मेटिंग करने के लिए। उसके बाद जब आप सारा वर्क कर लेंगे जो भी आपको करना है, उसके बाद आप बॉडी को क्लोज कर देंगे, बॉडी टैग को क्लोज कर देंगे और सारा वर्क करने के बाद सबसे लास्ट में HTML tag close होगा। ओके, ओके स्टूडेंट्स तो ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ें जो आपको याद रखनी है। ओके इसके बाद हम आपको ये भी बताएँगे कि बहुत सबसे पहले हम सिंपल जो आपका वेब पेज क्रिएट करेंगे। सबसे पहले सिंपल वेब पेज क्रिएट करेंगे कि कैसे हम इसको कर सकते हैं। ओके ओके इसके लिए हम क्या इसको ओपन करेंगे। ओके ये एक हम ब्लैंक पेज लेंगे। वन मिनट न्यू ओके एक ब्लैंक पेज लिया हमने और ये, ये हमको एक पेज मिला है ठीक है? इसमें हमको जो भी कोडिंग जो भी करना है HTML सपोज़ that हमें आपका नेम लिखना है सिर्फ़ आपका नेम प्रिंट करना है ठीक है? What's your name yes student okay चलिए। सबसे पहले हम क्या लिखेंगे? चलिए इसको इस आ, इस तरह से हम आ, इसको कर लेते हैं। सबसे पहले हमें क्या करना है? हमें टैग ओपन करना है HTML इस टैग को क्लोज कर देना है ओके एंटर किया इसके बाद हमें आ, क्या करना वेब पेज को हेडिंग देना है एच ई ए डी इसको हम इस टैग का ब्रैकेट क्लोज कर देंगे ओके और हमें जो भी हेडिंग देना है ठीक है मैंने यहाँ पर दे दिया इंडिया ओके एंटर किया ओके इसके बाद हम क्या करेंगे आ, हमें टाइटल देना है तो हमें यहाँ पर टाइटल लिखना होगा। T I T L E title दिया और इसको हमने क्लोज कर दिया। ओके तो जो भी हमें टाइटल नेम देना होगा वो हम यहाँ पर दे सकते हैं। सपोज़ that मैंने दे दिया यूपी टाइटल दे दिया यूपी ओके अब हमने सबसे पहले कौन सा टैग सबसे लास्ट में हमने टाइटल टैग यूज़ किया है तो हम सबसे पहले टाइटल टैग को क्लोज करेंगे। यहाँ पर हमें स्लेस यूज़ करना होगा, ये स्लेस है आपका, और यहाँ पर हम लिख देंगे टाइटल ओके और इसको हम क्लोज कर देंगे ओके इसके बाद हमने आ, इसके बाद जो है हमें हेड यानी कि टाइटल से पहले हेड दिया था तो टाइटल के बाद उसको क्लोज करेंगे ओके गुड ओके दोनों को क्लोज करने के बाद अब हमें क्या करना है, आपका नेम लिखना है, it means आपको अपना नाम लिखना है, तो हमें यहाँ पर ओपन करना होगा बॉडी। ओके, हमें बॉडी ओपन करना है और यहाँ पर हम लिख देंगे बॉडी। ओके, और बॉडी में जाकर के हमें जो भी आप, व्हाट्स your name? Farhan, आपका नाम फरहान है बेटा। चलिए फिर हम आपका नेम लिखते हैं यहाँ पर फरहान। ओके, अब हमें बॉडी में अगर हम चाहते हैं कि आ, हमारे पेज पर बैक जो है बैकग्राउंड, सबसे पहले हम बैकग्राउंड नहीं, हम कुछ भी नहीं, हम डायरेक्टली जो बाय डिफ़ॉल्ट जो भी सेटिंग है उस सेटिंग को लेकर के हम इसको क्रिएट करते हैं। मैंने बॉडी लिखा यहाँ पर और मैंने यहाँ पर लिख दिया फरहान। तो आपका सिर्फ क्या होगा, आपका नाम प्रिंट हो जाएगा। और इसके बाद हम क्या करेंगे, बॉडी को क्लोज कर देंगे। ओके, बॉडी को क्लोज किया और इसके बाद HTML को भी क्लोज कर देंगे। ठीक है, लास्ट जब हमारा प्रोग्राम बन गया HTML close कर दिया। ओके, और इसके बाद ये हमारी ये फाइल है, इस फाइल को हम क्या करेंगे, सेव कर देंगे डॉट HTML के नाम से। ओके, एक्सटेंशन दे करके और उसका नो फाइल नेम जो भी हमें लिखना है, सपोज that कुछ भी नेम लिख सकते हैं, ABCD कुछ भी किसी का नाम लिख सकते हैं, अपना नाम लिख सकते हैं, किसी भी नाम से सेव कर सकते हैं और उसको ब्राउज़र पर जाकर के ओपन करेंगे। ओके, इस तरह से आप प्रोग्रामिंग कर सकते हैं। Okay, next day it means tomorrow हम लोग इसको और डिटेल में इसको अंडरस्टैंड करेंगे कैसे किस तरह से।
मैम आप मैम अब कल मैम अब कल कराइएगा मैम अभी मैम चार्जिंग नहीं है मैम मोबाइल में।
यस बेटा, ओके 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 बेटा, नो प्रॉब्लम। चलिए ठीक है, it's enough for today. Okay, so have a nice day and take care your.
Thank you ma'am.